नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल पर। यहाँ हम बात करेंगे कोर्स दो की कक्षा प्रबंधन एवं बैठक व्यवस्था। ये यूपी ध्यानाकर्षण कक्षा प्रबंधन एवं बैठक व्यवस्था के तहत यहाँ पर जो हमें सेकंड पार्ट में दस क्वेश्चंस मिलते हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। तो आइए चलते हैं दीक्षा ऐप पर और वहाँ चीज़ों को समझते हैं। अब देखिए, जैसे ही सेकंड पार्ट पर पहुँचेंगे तो कक्षा प्रबंधन एवं बैठक व्यवस्था, ये आकलन का सेक्शन होगा यहाँ पर। यहाँ आपको 10 क्वेश्चंस पूरे के पूरे मिलेंगे। इसमें पहला क्वेश्चन ये रैंडमली आपको चेंज हो सकते हैं क्वेश्चंस, यानी क्वेश्चंस तो आपके 10 के 10 वही रहेंगे, बस इनका ऑर्डर बदल सकता है। तो यहाँ ऑर्डर बदल सकता है। पहला क्वेश्चन हमें इस पर्टिकुलर मॉड्यूल में यहाँ पर मिला है कि ध्यान आकर्षण मॉड्यूल की कौन सी ऐसी तक शिक्षण तकनीक है जो कक्षा में कम सुनने वाले, कमज़ोर नज़र आने वाले या बोलने में असुविधा वाले बच्चों को सीखने से के पर्याप्त अवसर पर बल देती है। तो यहाँ आपको इसमें से एक ऑप्शन को चुन लेना है और उस ऑप्शन में जो चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं उन चार ऑप्शंस में से कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा इसके बारे में यहाँ आपको बताना है। तो आपने चारों सवाल पहुँच पढ़ लिए होंगे। तो यहाँ इसका जो फोर्थ ऑप्शन है कक्षा प्रबंधन एवं व बैठक व्यवस्था, ये सही है। इसके बाद हम आगे की तरफ बढ़ जाएंगे। एक शिक्षक को अपनी कक्षा का नियोजन इस प्रकार करना करनी चाहिए कि, तो यहाँ पर किस प्रकार करनी चाहिए इसके बारे में यहाँ पर इन्होंने पूछा है। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं कि सभी बच्चे प्रतिभाग कर सकें, सभी बच्चे को सीखने का अवसर मिल सके, यहाँ पर ये हो गया। उसके बाद शिक्षण शिक्षक कक्षा के सभी बच्चों पर ध्यान रख पाए। तो यहाँ पर आपको देखना है कि कौन कौन सा जो है ऑप्शन इसका सही होगा। तो यहाँ आपका जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन सही है, फोर्थ ऑप्शन सही है। उसके बाद आप आगे बढ़ जाएंगे। कक्षा प्रबंधन बच्चों की अधिगम प्रक्रिया में भागीदारी को बहुत सीमा तक प्रभावित करता है, क्या करता है, तो इसके बारे में यहाँ पर आपको देखना है कि आंशिक रूप से प्रभावित करता है, भागीदारी को घटाता है या फिर जो है प्रभावित करता है। तो यहाँ पर ये होगा प्रभावित करता है। उसके बाद आप अगले क्वेश्चन पहुंच जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका एक शिक्षक द्वारा अपनाया अपनाना अपनाया जाना रुच अरुचिकर ही नहीं अनुचित भी है। तो यहाँ कौन सा ऐसा जो है अनुचित होगा, तो ये एक यहाँ पर आपको बताना है। तो उसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, एक सबसे नीचे उपयुक्त सभी भी आपको ऑप्शन दिया गया है। तो इसमें से पहला जो है बच्चों को एक ही प्रकार की पंक्ति में बैठाकर पूरे वर्ष शिक्षण करते रहना, तो ये एक ऑप्शन जो है ये आपका सही ऑप्शन है। यहाँ पर कम सुनने वाले, कमज़ोर नज़र वाले, बोलने की असुविधा वाले बच्चों को कक्षा में कहाँ पर बैठाना चाहिए, तो उन्हें प्रथम पंक्ति अथवा श्याम पट के निकट बिठा देना चाहिए। अर्धचंद्राकार की व्यवस्था उस समय उपयुक्त होती है जब जब आपके पास क्या हो, कक्षा छोटा हो या पाँच से कम बच्चे हों, ऐसा क्या है, तो यहाँ आपको समझना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। तो यहाँ पर बच्चों के बैठने हेतु पर्याप्त जगह हो या एक कक्षा में दो शिक्षक मौजूद हों, तो इनमें से एक ऑप्शन आपको चुनना है। तो वो ऑप्शन आपका कौन सा होगा, इसके बारे में आपको यहाँ समझना है। यहाँ आपका ऑप्शन सही होगा बच्चों के बैठने की पर्याप्त जगह हो, तो ये ऑप्शन सही होने के बाद आप आगे पहुँच जाएंगे। तो यहाँ आप पढ़ा लेंगे सवाल को थोड़ा बड़ा, और जो पूरा आ नहीं रहा था उसे आप देख लेंगे। तो ये कक्षा प्रबंधन व बैठक व्यवस्था पर दिए गए कथनों को ध्यान से पढ़िए और उसके बाद विकल्प जो कथन एक और दो दिए गए हैं उन पर जो है आप चर्चा करिए। तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई है। तो इसमें से आपको कक्षा प्रबंधन की बैठक पढ़िए और उनके बारे में, तो यहाँ जो कथन दिए गए हैं उसमें कथन एक व दो सही होगा। इसी तरीके से कक्षा शिक्षण के दौरान एक अच्छी बैठक व्यवस्था का परिणाम होता है। तो क्या परिणाम होता है इसका, तो ये इसके बारे में इन्होंने पूछा। सभी बच्चों समूह तक तक शिक्षण तक सामग्री आसानी से पहुँच पहुँचा पाते हैं, छात्रों के बीच अंतःक्रिया बढ़ती है और यहाँ बच्चे जो हैं आपके बच्चे समूह में कार्य करना सीख जाते हैं। एक ये हो गया और एक जो है उपयुक्त सभी। यहाँ जो आपको ऑप्शन सही मिलेगा वो ऑप्शन आपका सही होगा उपरोक्त सभी। तो इस प्रकार हम आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर क्या कभी-कभी छोटे-छोटे समूह में बैठाकर शिक्षण कार्य करना कक्षा प्रबंधन व बैठक व्यवस्था शिक्षा तकनीक के अंतर्गत आता है? तो हाँ आता है, इसे हम हाँ करके आगे बढ़ जाएंगे। यहाँ पर कक्षा में बैठक व्यवस्था होनी चाहिए, गतिविधि व बच्चों तक पहुँच के अनुरूप, या फिर जो है आपके पास शिक्षक के अनुरूप, पाठ्यक्रम के अनुरूप या श्यामपट्ट के अनुरूप। तो गतिविधि व बच्चों के जो है तक पहुंच के अनुरूप यहाँ पर होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर 10 के 10 क्वेश्चन हमने किए और उसके बाद यहाँ सबमिट कर देते हैं। तो स्कोर आपके सामने यहाँ पर 10 का 10 है। फिर यहाँ से हम एग्जिट हो जाएंगे और आपका ये मॉड्यूल जो होता है वो पूर्ण हो गया। आप देख सकते हैं इसके पहले का मॉड्यूल भी आप आ, हमारे प्लेलिस्ट निष्ठा प्रशिक्षण वाले में जाके देख सकते हैं और या आपको सारे लिंक जो हैं इस कोर्स तक पहुंचने के लिए भी लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं आपके लिए वीडियो यूज़फुल होगा, आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों शिक्षकों तक इसे पहुंचा देंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय।